हेलो दोस्तों, मैं हूँ Sumit Nagarkoti और आपके लिए आज मैं बहुत ही बढ़िया कहानी लेकर आया हूँ, जो आप सुनेंगे तो आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो इस कहानी का नाम है महाराणा शम्भू सिंह जी के बारे में। अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में भीषण अकाल पड़ा, तब मेवाड़ के महाराणा शम्भू सिंह ने उस जमाने के लाखों रुपए खर्च करके बाहर से अनाज मंगवाया। इस अकाल में ग्यारह लाख तिरसठ हज़ार लोगों को उदयपुर में भोजन करवाया गया। अकाल के वक्त हैजा की बीमारी भी फैलने लगी, जिसके बाद कई लोग मरने लगे। उदयपुर में एकमात्र पिछोला झील में थोड़ा पानी शेष था। मंत्रियों ने महाराणा से कहा कि आप यहाँ से कुछ कोस दूर चले जाएं, लेकिन महाराणा ने कहा कि ऐसी विपत्ति में जो शासक प्रजा के काम ना आ सके वह शासक कहलाने योग्य ही नहीं है। महाराणा शम्भू सिंह जी ने जनता से कहा कि मरने वाले लोगों के शवाधान के बाद परिजनों के नहाने के लिए व प्यासों को पानी मिल सके, इसीलिए जनता को पिछौला झील के पास ही आ जाना चाहिए। इस तरह महाराणा के सत्कर्मों से अनेक लोगों के प्राण बच गए। महाराणा शम्भू सिंह जी भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। वह अपनी वीरता और राजनीतिक दक्षता के लिए प्रसिद्ध थे और उन्होंने मेवाड़ के गौरव की रक्षा की। महाराणा शम्भू सिंह जी का योगदान भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण है और वे अपनी वीरता और नेतृत्व के लिए याद किए जाते हैं और हमेशा किए जाते रहेंगे। तो दोस्तों, आपने इनकी कहानी से क्या सीखा, हमें कमेंट में बताएं और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.